प्यारे साथियों, आपने बहुत से पुष्पी पादप तो देखे ही होंगे, जैसे गेंदा, सदाबहार, पिटूनिया, गुलदाउदी आदि। आइए हम एक पादप को देखते हैं। इस पादप के विभिन्न अंग हैं जड़, तना, पत्ती और फूल। ये सभी अंग विभिन्न प्रकार के ऊतकों के समूह से बने हैं। ऊतक दो प्रकार के होते हैं, विभाज्योतक और स्थायी ऊतक। स्थायी ऊतक भी दो प्रकार के होते हैं, साधारण एवं जटिल। साधारण ऊतक के तीन प्रकार हैं, मृदूतक, श्लेषोत्तक एवं दृढ़ोत्तक। जटिल ऊतक भी दो प्रकार के होते हैं, जाइलम एवं फ्लोएम। आज हम ASTHAI SLIDE बनाकर पादपों में मृदूतक और दृढ़ोत्तक ऊतकों का अध्ययन करेंगे। इसके लिए जो सामग्री हमें चाहिए वह इस प्रकार है। वॉच ग्लास या petri dish, slides, cover slip, razor blade, brush, dropper, पानी, सैफ्रानिन अभिरंजक, ग्लिसरीन, ब्लॉटिंग पेपर और कुछ पादपों की ताज़ी शाखाएँ जिनसे हमें दृढ़ोत्तक और मृदूतक की ASTHAI SLIDE बनानी है। आइए शुरू करते हैं ASTHAI SLIDE बनाना। एक पेट्री डिश या वॉच ग्लास में थोड़ा सा पानी डालते हैं। एक पादप का कोमल तना लेते हुए लगभग उसके दो से तीन सेंटीमीटर लंबे टुकड़े काटते हैं। इन टुकड़ों को हम वॉच ग्लास में रखे पानी में रखेंगे, जिससे इसमें जो वायु भरी हुई है वह निकल जाए। लगभग तीन चार टुकड़े काट लेंगे। अब इन टुकड़ों में से एक टुकड़ा लेकर ब्लेड की सहायता से इस तरह सेक्शन काटेंगे। अनुप्रस्थ काट काटने के लिए हम ब्लेड को हल्का गीला कर लेंगे। गीले ब्लेड से तेज़ी से काट को काटते हुए वॉच ग्लास में रखे पानी में इनको रख देंगे। जब आप काट काट रहे हैं तो ध्यान रहे कि आपकी अंगुली और अंगूठा ना कटे। ब्रश की सहायता से कांटों को ब्लेड से हटा के पानी में रखेंगे। अब एक वॉच ग्लास में सेफ्रनिन स्टेन अभिरंजक लेकर उसमें इन कांटों को रखेंगे दो से तीन मिनट के लिए। ब्रश की सहायता से इन कांटों को सेफ्रनिन अभिरंजक में रखते हैं। दो से तीन मिनट के बाद इन कांटों को साफ पानी से धोकर हम स्लाइड पर माउंट करेंगे। अतिरिक्त अभिरंजक को ड्रॉपर की सहायता से हटा लेते हैं और इसमें पानी से इनको धो लेंगे, जिससे अतिरिक्त अभिरंजक जो है कांटों से निकलकर पानी में चला जाएगा। एक साफ स्लाइड पर दो बूंद ग्लिसरीन लेकर इसमें से जो सबसे पतली काट है उसको छांटकर हम स्लाइड पर आरोपित करेंगे। निडल की सहायता से धीरे-धीरे कवर स्लिप इस पर रखेंगे। ध्यान रहे कि वायु के बुलबुले ना आए। ध्यान रहे कि कवर स्लिप की सतह पर पानी या ग्लिसरीन की कोई बूंद न आए। अब सूक्ष्मदर्शी की निम्न आवर्धन क्षमता वाले लेंस में काट को देखते हैं। इसके लिए माइक्रोस्कोप के उच्च आवर्धन क्षमता के लेंस को घुमाकर फोकस करते हैं। आइए अब हम सूक्ष्मदर्शी की मदद से आवर्धन काट में उपस्थित विभिन्न ऊतकों की पहचान करते हैं। सबसे बाह्य परत को बाह्य त्वचा कहते हैं, एपिडर्मिस कहते हैं। अंदर की तरफ संवहनी ऊतक दिखाई देते हैं, वैस्कुलर बंडल। बाह्य त्वचा एवं संवहनी ऊतक के बीच के क्षेत्र को बलकुट कहते हैं। दृढ़ोत्तक एवं मृदुतक बलकुट क्षेत्र में प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। अब हम मृदुतक के संरचनात्मक लक्षणों का अध्ययन करते हैं। मृदुतक में पतली कोशिका भित्ति, कोशिकाओं का ढीला विन्यास, अंडाकार या वृत्ताकार कोशिकाएं, अंतरकोशिकीय अवकाश उपस्थित और कोशिका गुहिका बड़ी केंद्रक उपस्थित होता है। कोशिका भित्ति जो है अभिरंजन के साथ हल्का रंग लेती है और कोशिका द्रव उपस्थित होता है। दृढ़ोत्तक की संरचना इस प्रकार है।
मोटी कोशिका भित्ति जो गहरा अभिरंजन लेती है, संवहन विन्यास होता है, आयताकार अथवा बहुकोणीय कोशिका आकार और अंतःकोशिकीय अवकाश इनमें अनुपस्थित रहता है। कोशिका गुहिका छोटी होती है, केंद्रक एवं कोशिका द्रव अनुपस्थित रहते हैं। आइए सारणी के माध्यम से मृदूतक एवं दृढ़ोतक के संरचनात्मक लक्षणों का अध्ययन करते हैं। मृदूतक में पतली कोशिका भित्ति होती है और दृढ़ोतक में कोशिका भित्ति मोटी होती है। मृदूतकों में कोशिकाओं का ढीला विन्यास होता है और दृढ़ोतक में कोशिकाएँ टाइटली पैक्ड होती हैं। मृदूतकों में अंडाकार कोशिकाएँ होती हैं और दृढ़ोतक में कोशिकाओं का आकार बहुकोणीय होता है। मृदूतकों में अंतःकोशिकीय अवकाश उपस्थित होता है, जबकि दृढ़ोतक में ये अनुपस्थित होता है। मृदूतक की कोशिका गुहिका बड़ी होती है, दृढ़ोतक में ये गुहिकाएँ छोटी होती हैं। इनमें मृदूतकों में केंद्रक उपस्थित होता है, दृढ़ोतक में ये केंद्रक अनुपस्थित रहता है। मृदूतक की कोशिका भित्ति जब हम सेफ्रानिन से अभिरंजन करते हैं तो हल्का स्टेन लेती है और दृढ़ोतक में ये गहरा स्टेन लेती है। मृदूतकों में कोशिका द्रव उपस्थित होता है, दृढ़ोतक में कोशिका द्रव अनुपस्थित रहता है। मृदूतक जो है जीवित कोशिकाएँ हैं और दृढ़ोतक जो है वो मृत कोशिकाएँ भी कही जाती हैं। आज हमने मृदूतक एवं दृढ़ोतक की संरचना का अध्ययन किया पौधे के तने की अनुप्रस्थ काट से। आशा करते हैं आप इस स्लाइड को स्वयं बनाएँगे और इन ऊतकों का अध्ययन करेंगे। धन्यवाद।